मनी लॉन्ड्रिंग का आरोप लगता है तो जाँच हो, आरक्षण रहेगा या खत्म होगा।
ये दिखा दीजिए दुनिया को। नहीं नहीं नहीं, कि आपके पास दिमाग है। अगर आप पे कोई गलत आरोप है तो आप उसको सही कर दीजिए। कोई भी काम करना, नेता मत बनना।
इस देश में जातियाँ बनी, मोहन भागवत जी ने एक बयान भी दिया है कि जिन लोगों ने जाति बनाई वो ठीक नहीं किया। पचहत्तर साल हो गए हैं, संविधान लागू है और धीरे धीरे सबको रिप्रेजेंटेशन मिल रहा है। लेकिन सबसे तकलीफ दे सफ़र आज भी इस देश में उन लोगों का है जो जाति के नाम पर हाशिए पर थे, लेकिन उसी में से कुछ ऐसे भी लोग हैं जो नई लकीरें खींच रहे हैं। मेरे साथ दिनेश लाल यादव उर्फ Nirahua हैं। गांव से सफ़र शुरू होता है, फिर लोक संगीत, मुंबई और अब संसद। मैं आधे घंटे से इनको देख रहा हूँ, वही सिंप्लिसिटी है। और मैं चाहता तो वो वीडियो रिकॉर्ड करवा सकता था, लेकिन मैंने पूछा भी इनसे कि आप बाई नेचर इस तरह से हैं या ये राजनीतिक दबाव भी होता है कि आप इतना सिंपल हों। मतलब ये इतना, मतलब रोज़ लोगों से मिलना जुलना बहुत इरिटेटिंग तो होता होगा, फिर भी इतना कैसे पेशेंस रखते हैं?
नहीं नहीं, इरिटेटिंग उनके लिए होगा जिनको ये, ये नहीं चाहिए होता है। हम लोग बचपन से इसी बात के लिए मेहनत कर रहे थे, क्योंकि हमने देखा था अपने बड़े भाई को, जो मेरे बड़े पिताजी के लड़के हैं विजय लाल यादव, वो बहुत बड़े स्टार बिरहा के, और उनके पीछे लोगों को भागते हुए उनके साथ, तब तो कैमरा नहीं था मोबाइल का, तो ऑटोग्राफ लेते हुए वो सब हम बचपन में देखे। तो हमको भी वही चाहिए था कि हमको भी उतना प्यार मिले, हमको भी उतना आशीर्वाद मिले। तो हम मेहनत ही उसी लिए किए, और जब वो प्यार मिल रहा है तो फिर उसमें इरिटेशन क्यों होगा।
हम्म। ये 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 आपने, हमारे पास अब कोई क्वेश्चन ही नहीं इसके बाद। कैसे, मतलब ये बचपन से जो घर में आपने देखा, वो उनका तो बड़ा नाम है, लोक संगीत में भी बड़ा नाम था, बिरहा में। आपके भी शुरुआती, जब आप शुरू में गा रहे थे तो आपको एक उम्मीद थी कि मुंबई जाएंगे और इस तरह से फिल्मों में भी सफलता मिलेगी?
जी,
कैसे सब कुछ प्लान था या बस होता चला गया?
नहीं, होता चला गया। और मुझे लगता है कि हम लोग कुछ भी प्लान कर लें, हमारे लिए ऊपर वाले ने सब प्लान पहले से मैच फिक्स कर रखा है। हमको सिर्फ मेहनत करनी होती है, और अगर हम ईमानदारी से मेहनत करते हैं तो निश्चित रूप से, क्योंकि हर व्यक्ति को एक ऐसे जगह पे फैसला लेना पड़ता है कि मैं यहाँ से इधर जाऊँ कि इधर जाऊँ कि इधर जाऊँ। अब वही फैसला उसको तय करता है कि वो जाना तो यहीं, भगवान ने अगर यहाँ जाना लिखा है तो इधर जाएगा भी तो भी थोड़ा घूम के आएगा, पर आना पड़ेगा वहाँ।
आप इतना भागवाद की तरफ जा रहे हैं, हो सकता है, लेकिन सराउंडिंग्स का भी तो असर होता है। जैसे आपके घर में आपके भाई थे, उन्होंने आपने देखा, परिवार का असर तो होता है, आप किस तरह के परिवार से हैं और उस दिशा में आप मेहनत करना शुरू करते हैं।
हाँ, ये तो होता है, वो तो होता है, क्योंकि जब मैं भी पढ़ाई पूरा किया और मुझे जब ये चुनना था कि मैं किस फील्ड में जाऊं, तो मुझे यही दिखा कि मेरे परिवार में जो चला आ रहा है, मेरे पिताजी गायक, मेरे बड़े पिताजी गायक, मेरे दादाजी गायक, मेरे चाचा गायक, मेरे चाचा के लड़के गायक, पूरा परिवार में ही जब सब लोग यही कर, कर रहे हैं और करते आए हैं।
खून में था।
मेरे पिताजी नौकरी करते थे कलकत्ता में, लेकिन साल में उनको एक ही प्रोग्राम मिलता था जन्माष्टमी का,
अच्छा हाँ वो क्रेज था मतलब आते होंगे वो वहाँ।
और उसी प्रोग्राम के लिए वो साल भर गाना याद करते थे। मैं उनको देखता था कि लेके बैठे हैं अपना याद कर रहे हैं। और उन्होंने मुझे भी प्रेरित किया कि ठीक है तुम पढ़ाई अच्छे से करो, लेकिन एक आध गाना याद कर लो ताकि जब मैं प्रोग्राम गाऊंगा तो उसमें तुम भी गाना।
मैं मैं बहुत एक्साइटमेंट में आ गया मैंने होमवर्क नहीं किया है मतलब कहाँ तक पढ़ाई किया आपने?
मैं देखिए बीकॉम करने के लिए गया था, पर फर्स्ट ईयर करने के बाद मेरे पिताजी का जब देहांत हो गया, उसके बाद जब मैं अब ये नहीं सोच पा रहा था कि अब करूँ क्या, क्योंकि मेरी उम्र भी कुछ उन्नीस बीस साल के आसपास थी और मेरा भाई जो था वो भी सोलह सत्रह साल का था। तो अब मेरे पिताजी के देहांत के बाद तो जो बहनें बड़ी हैं वो लोग अपने अपने, उनकी शादी हो गई, अपने अपने घर पे हैं, तो सारी जिम्मेदारी आ गई मेरे ऊपर।
भाई में आप बड़े थे।
हाँ, दो ही भाई हैं हम लोग, तो मैं बड़ा। और <clears throat> उस दिन मुझे जब मैं पढ़ाई कर रहा था तो एक लाइन किताब में पढ़ी थी, वो मुझे खुद पे दिख रहा था कि यही पढ़ा था मैंने कि संपूर्ण गैर जिम्मेदारी से संपूर्ण जिम्मेदारी में जाना एक बंदर कूद होती है और इसमें अगर हाथ पैर टूट जाए तो आश्चर्य नहीं करना चाहिए। तो मैं उस दिन तक संपूर्ण गैर जिम्मेदारी में जी रहा था। न पिताजी हमको कुछ काम करने देते थे, न हम लोग कुछ खेती बाड़ी में न कुछ करते थे अपना।
सोशली वो अवेयर थे आपके फादर सोशली अवेयर थे कल्चरली अवेयर थे।
हम्म
फ्रीडम था आपके पास कि अच्छा पढ़ो लिखो जीवन में जो करना चाहते हो वो करो।
फ्रीडम करो, हाँ,
मतलब आपके पिता मतलब वो क्रिस्टल क्लियर थे कि बच्चों पर कोई दबाव नहीं बनाना है।
दबाव नहीं है और उनकी ही then है। मैं जैसे जो लाइन चुना उसमें भी कहीं ना कहीं मुझे वो दिन याद है कि पहला दिन, और मैं एज मेरी बहुत कम थी और मैं उनके मंच पे सो गया, गाना थोड़ी देर सुनते सुनते सो गया।
हम्म हम्म।
तो वो मुझे गाना उनका जब ख़त्म हुआ तो मुझे जगाए और जगा के मुंह धुला के बोले कि एक गाना गाओ। और जब स्टेज पे मैं गाना शुरू किया तो पहला जो इनाम था उन्होंने ही दिया मुझे।
ये तो चार्ली चैपलिन वाली बात हो गई। उनकी माँ ने स्टेज शो पर उनको इंट्रोड्यूस किया था और वो जो पैसे फेंके गए थे वो चुनने लगे थे क्योंकि बहुत पुअर फैमिली बहुत खराब स्थिति हो गई थी बाद में।
हाँ। हाँ। जी, तो वो पहला जो इनाम दिया उन्होंने मुझे, उसके बाद बाकी लोगों ने जो देख रहे थे वो लोग भी सुन रहे थे और दे रहे थे कि बच्चा एक गा रहा है।
क्या गाया था आपने याद है?
आ, हाँ, मैंने जो उस समय मैंने एक ही गाना मुझे याद कराया था पिताजी ने, तो वो था कि <clears throat> तोहरी चरनिया में लागल बा धियनवा मैया वीणा वाली ना, हमके दे दा दरसनवा मैया वीणा वाली ना। ये
तो अच्छा, आपने तालीम भी ली है, चूँकि आप तो कैफ़ी आज़मी के शहर से हैं, एक अलग ही हम लोग अभी बात करें तो बहुत फ़क्र है, देश को भी, देश भी जानता है आजमगढ़ को, कई दूसरे रूपों में भी लोगों ने प्रचारित किया, लेकिन वहाँ संगीत भी है, लिटरेचर भी है, तो आपने भी तालीम ली है विधिवत?
नहीं, मैं विधिवत तालीम नहीं ले पाया, मैं कोशिश किया। मैंने बताया ना जब कि मैं बीकॉम कर रहा था तो उस दौरान मैं एक गुरुजी थे मऊ में, तो मैं गाज़ीपुर से मऊ जाता था सीखने के लिए संडे को, कि मैं अगर शास्त्रीय संगीत सीख लूँगा तो मैं और अच्छा गाऊँगा। पर वो जो घटना हुई पिताजी के देहांत वाली, उसके बाद ना मैं वो भी सीख नहीं पाया और मैं पढ़ाई भी आगे नहीं कंटिन्यू कर पाया और मैं पूरी तरह से उतर गया फिर गायकी में।
लेकिन स्कूल में दोस्तों में क्रेज होगा, जो आपकी आवाज़ में कशक है और जो सुरताल था परिवार की वजह से।
हाँ हाँ, परिवार की वजह से, और भैया मेरे गायक, पिताजी गायक, सब लोग गायक थे, तो उनका गाना तो हम सुनते ही थे और खुद गाते भी थे, गुनगुनाते भी थे।
हम्म। अच्छा, ये एक बुरा मत मानिएगा, मतलब हम लोग जिस पूर्वांचल से मैं भी हूँ, हम लोग की कद काठी को लेकर एक इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स तो है। मुंबई जाने के मतलब इतना हिम्मत कैसे दिखाएं, मतलब हैं वो भरोसा अंदर मतलब कैसे हुआ?
वो तो देखिए, वो भरोसा देखिए कैसे होता है कि जब आप किसी को देखते हैं, उसका मैं पूरा श्रेय जो है वो देता हूँ मेरे मनोज तिवारी भैया को।
अच्छा अच्छा।
जो मनोज तिवारी जी हैं, उनकी एक फिल्म मैंने देखा, ससुरा बड़ा पैसा वाला।
हाँ हाँ हाँ, हम लोग देखिए बहुत फेमस हुआ।
हाँ, मैं बनारस में देखा और देखने के बाद मुझे लगा कि मैं कर सकता हूँ।
अच्छा, वहाँ से मतलब क्लिक किया।
हाँ, कि मैं भी गायक हूँ, भैया भी गायक है, और भैया गायक से अगर सिनेमा में हीरो बन गए तो इसका मतलब मैं भी बन सकता हूँ। वहाँ से मेरा कॉन्फिडेंस आया, मतलब भोजपुरी सिनेमा में जाने का।
हम्म।
बाकी गायकी तो मैं कर ही रहा था।
हाँ, वो तो देव आप फेमस हो चुके थे लगभग, लेकिन तो मुंबई में किस तरह का स्ट्रगल रहा?
कुछ नहीं, स्ट्रगल नहीं किया मैं। मैं तो पहले से मतलब जनता का आशीर्वाद पहले ही जिसको मिल जाए उसको स्ट्रगल नहीं करना पड़ता है। जो भी स्ट्रगल था वो गायकी में था कि पता चला कहीं हम प्रोग्राम गाए हैं और रात भर गाने के बाद सुबह पैसा ही नहीं मिला तो फिर पैदल हो गए।
हम्म।
प्रोग्राम हो रहा है देवरिया में, घर है हमारा गाजीपुर, अब हम घर कैसे जाएं, तो वो स्ट्रगल वहाँ हुआ गायकी में। लेकिन जब एक बार आ, किसी भी गायक का जब नाम हो जाता है तो फिर उसको स्ट्रगल की आवश्यकता इसलिए नहीं पड़ती है कि फिर फिल्म वालों की मजबूरी है वो गायक, गायक की मजबूरी फिर फिल्म नहीं रहती है। पर फिर फिल्म वाले क्या करते हैं कि एक चर्चित चेहरा लेते हैं जिसको जनता जानती है, प्यार करती है, उनके साथ फिल्म बनाते हैं और वो लोग वो फिल्म देखते हैं।
तो मनोज जी को देख के गए थे तो वहाँ मनोज जी से जाते ही मिले?
मुंबई में या बहुत देर बाद, क्योंकि वो तो तब तक बहुत सुपरहिट हो चुके थे, वो बगल वाली जान मारे लिए सब गाना आ चुके।
हाँ, चूँकि देखिए एक अच्छी बात क्या है गायकी क्षेत्र में कि इसमें गुरु शिष्य की परंपरा चलती है और इसमें हम अपने गुरु का बहुत सम्मान करते हैं और सब लोग करते हैं।
हम्म, हम्म।
तो मैं उनको तो सुनता ही था मनोज तिवारी जी को, और उनको सुन के देख के बहुत सारी चीज़ें समझ में भी आती थी। और एक बार कैथी मार्कंडे महादेव में उनका प्रोग्राम हो रहा था और वहाँ हम लोग अपने गांव से गए और शाम हो गई थी तो फिर पाँच बजे के बाद कोई बस नहीं चलती, तो हम लोग पैदल चले गए। और जाते जाते प्रोग्राम में इतना थक गए कि वो मतलब हम वहीं गमछा ज़मीन पे बिछा के और सो गए उधर ही। और
मतलब फक्कड़पन स्वभाव में पहले से था।
पहले से था, तो सो गए ज़मीन पे। तो प्रोग्राम ख़त्म करके जब मनोज भैया मंच से जा रहे थे तो उनकी नज़र पड़ी, तो बोले कि अरे यार वो लड़का कोई सो गया, जगा दो उसको, अपना चला जाएगा। बोला तो कोई उठाया तो बोला अरे भैया, तो बोले जाओ बेटा हो गया प्रोग्राम, तुम सो गए, क्या प्रोग्राम सुनने आए थे? बोला हाँ भैया बहुत दूर से आए थे पैदल। तो ये पहली मुलाकात थी। अब दूसरी मुलाकात, हाँ, और दूसरी मुलाकात उनसे हुई जब उनके साथ फिल्म मिली मुझे।
एक्सीडेंटल मुलाकात।
तो मैं उनको बताया कि भैया मैं वही लड़का हूँ जिसको आप मार्कंडे महादेव में जगाए थे रात को कि उठ के जाओ घर, हो गया प्रोग्राम।
हाँ।
बोले क्या बात कर रहा है, तुम वही है?
हाँ।
हम बोले हाँ भैया। बोले अरे वाह, तो वो भी खुश हो गए। और उनके साथ फिर बहुत सारा मंच साझा करने का अवसर मिला, फिल्में में काम करने का अवसर मिला। और आज देखिए राजनीति में भी कहीं ना कहीं उनका बहुत आशीर्वाद है मेरे ऊपर।
ये ये राजनीति वाला क्या मसला है? मतलब ये जो हमारे जो लोग होते हैं उधर उत्तर पूर्वी बिहार के या यूपी उत्तर मतलब पूर्वोत्तर के, तो पहले पढ़ाई लिखाई में अच्छा एक पहले ले लेते हैं सवाल, जैसे घर में जब अड़ोसी पड़ोसी का नौकरी लग जाता होगा तो दबाव तो होता होगा कि बैंक में क्लर्क, रेलवे, गैंगमैन की भी नौकरी पर लोअर मिडिल क्लास फैमिली के बच्चों पर बड़ा दबाव होता था कि देखो फलाना के बेटा को नौकरी मिल गई, दस पाँच लाख दहेज भी मिलता था, उसमें तीन चार लाख रुपए आप लोग के समय दहेज मिलता था, बाइक मिलती थी, इसका दबाव भी झेलना पड़ा।
हम्म। हाँ। हम्म। नहीं, दबाव हम लोग को इसलिए नहीं झेलना पड़ता है कि <clears throat> मतलब कि आप ये कहना चाह रहे हैं कि
नौकरी का बड़ा क्रेज़ था ना उस समय जब आप बड़े हो रहे थे तो सरकारी नौकरी का बड़ा क्रेज़ था।
हाँ हाँ हाँ
आपके भी जो high school, middle school, college के लोग होंगे उनको नौकरियां लग रही होंगी, तो उस समय तो मन में आता होगा ना कि नौकरी वोकरी कर ले, कहीं सेटल हो जाए।
हाँ। नहीं नहीं नहीं, हाँ, जब ऐसा होता था कि जब घर की स्थिति ऐसी थी कि भाई खर्चा घर का नहीं चल रहा है और पैसे चाहिए, तो ये तो दिमाग में नहीं था कि सरकारी नौकरी और वो सब चीज़, पर ये था कि कुछ भी मिल जाए, कहीं कुछ तो कर ले ताकि हो जाए। आ, एक बार मैं गया भी मऊ में, एक कोई मैंने अखबार में ऐसा पढ़ा कि इतने लड़के लड़कियों की आवश्यकता है और इतना तनख्वाह मिले, तो बस इतना तनख्वाह मिल जाएगा तो काम हो जाएगा।
प्राइवेट जॉब वाला था जो अखबार में झूठा इश्तिहार दे ले रहता है।
हाँ, तो मैं नहीं नहीं, मैं पहुंच गया उसके ऑफिस मऊ में।
अच्छा।
<laughs> मैं उसके ऑफिस पहुंचा और वो बोला कि हम पूरा तैयारी करके जा रहे थे जीके का कि कुछ जनरल, हाँ, कि कुछ तो पूछेगा।
अच्छा, लुसेंट वाला जी के पढ़े होंगे चाहे प्रतियोगिता दर्पण। हाँ।
और वो मैं जैसे क्या बोला कि ठीक है तो आप कर लीजिए। बोले हाँ तो ये तो बहुत अच्छा, कुछ पूछेंगे नहीं। बोला पूछना क्या है, बस यही तुमको बेचना है सब। तो बोले अच्छा तो पैसा जो लिखे थे, बोले देखो जितना बेचोगे तो एक एक मान लो एक कलम बेचे तो उस पर चार आना मिलेगा तुमको। अब ऐसे तुम जितना ज़्यादा तो चार हज़ार क्या तुम दस हज़ार भी कमा सकते हो। तो हम बोले नहीं, चार हज़ार अगर दे देंगे तब तो हम बेचने को तैयार हैं। अब आप बोल रहे हैं कि जितना बिकेगा उस हिसाब से, तो ये तो फिर मुश्किल है, कोई नहीं खरीदेगा तब तो हम नहीं कर पाए वो। और फिर गायकी तो चल ही रही थी, अपना धीरे धीरे स्ट्रगल कर ही रहे थे, करते करते फिर फिर ईश्वर
पहली बार कितना मेहनताना मिला था? पहली सैलरी जो गाने से मिली, पहला रकम?
पहला वही था जहां मैं पिताजी के मंच पे गाया।
नहीं, वो तो गिफ्ट था, इनाम था।
नहीं तो इनाम ही मिलता था। और बाकी जब हम लोग प्रोग्राम शुरू किए तो
आजकल तो बहुत पैसे हैं भोजपुरी में, आप लोग जब शुरू कर रहे थे
तीन सौ, तीन सौ, पाँच सौ यही मिलता था, तीन सौ रुपया, पाँच सौ रुपया ए, रात भर का, पूरा रात गाएंगे तो पाँच सौ रुपया मिलेगा।
एक दिन का।
और उसमें भी <clears throat> सबका अपना जो ढोलक वाले का बीस रुपया, उसका हारमोनियम वाले का बीस रुपया, जो कोरस वाले हैं उनका बीस बीस रुपया।
अच्छा, वो जो आपका मैं अभी भी देखता हूँ यूट्यूब पर, जो आप कोरस में गाते हैं और उसमें कई द्विअर्थी भी हैं, अच्छा है, लेकिन आप एकदम यंग से हैं, वो मुझे लगता है आप अट्ठारह बीस साल की उम्र के आसपास का है, टी सीरीज वाले। तो उस समय ये सा, ये जो पुराने गायक जो यूट्यूब पर पड़े हुए हैं, गाना सब जो पड़ा हुआ है, एकदम दुबले पतले हैं आप, तो वो सब उस समय म्यूजिक कंपनी जो टी सीरीज या तमाम कैसेट्स वाले कंपनियां जो हैं, वो सब आपसे वो अनुबंध वाला गाना था या ऐसी वो?
हम्म, हम्म, हम्म। नहीं, वो कैसा था कि मैं एक <clears throat> album गाया था, एक छोटी सी कंपनी थी और वो खूब चला। तो खूब चला तो टी सीरीज वाले चाहते थे कि उसी को मैं फिर वहाँ भी गा दूँ।
हाँ। हाँ।
तो मैंने कहा नहीं, वो मैं काम नहीं करता, उनका वो हो गया, अब आपको चाहिए तो नया देता हूँ।
हम्म।
तो बोले नहीं नहीं वो हिट है ना। तो मैं बोला तो ये जो दे रहा हूँ ये सुपर हिट होगा ना, पर उनको भरोसा ही नहीं है। तो ले तो लिए वो लोग गाना, लेकिन वो बोले कि चलो ठीक है, अब बिकेगा तो पैसा देंगे।
और पूछे कि लागत क्या है तुम्हारी इसकी? हम बोले बीस हज़ार रुपया है लागत। तो बोले चलो अगर बिक गया तो दे देंगे। तो उसके बाद वो बीस हज़ार का एल्बम से चौदह करोड़ का बिजनेस किया उन्होंने, और वहीं से मैं Nirahua बना और वहीं से जो है मुझे जो भी नाम और प्यार लोगों का आशीर्वाद मिलने लगा वो उसी एल्बम से।
तो लिखते भी आप थे वो गाने सारे?
भैया के साथ में जब
क्योंकि आपकी राजनीतिक समझ बहुत है उस गाने में, राजनीतिक समझ जो समाज में हो रहा होता था, मैंने कई दिन सुना है, अनुभव आ जाता है तो मैं सुनता हूँ उसको, तो वो लिखते भी आप ही थे?
नहीं, वो मेरे बड़े भैया हैं, वो चाचा के लड़के हैं, प्यारे लाल कवि जी, वो लिखते थे। उनके साथ मैं बैठता था और मैं अपने मन की बात भी उनको बताता था कि अगर ऐसा कुछ बनाया जाए भैया। बोले हाँ ठीक है बनाते हैं। तो जो जो बदलाव मैं देख रहा था, <clears throat> जैसे मैं कलकत्ता में बस, अ, पढ़ाई करता था तो कभी-कभी गांव आता था, तो गांव में पहले मैं ये कल्चर देखता था कि, अ, जो जिस लड़की की शादी हुई है उसको भी अगर अपने पत्नी से मिलने जाना है तो अ, मतलब सब घर परिवार के लोग, पूरे गांव के लोग सो गए तो वो चोरी से जाएगा मिलने के लिए।
हाँ, हाँ, हाँ।
यही कल्चर था ना।
और ससुराल में पता नहीं वो उसको रहने दे या ना दे, अगर न्यूली मैरिड है तो।
नहीं, वहाँ की बात नहीं, मैं उसके घर की, अपने घर की बात कर रहा हूँ भैया। अपने घर पे भी अपने मेहरारू से मिलने के लिए एक बजे रात तक पूरे गांव के सोने का इंतजार करना पड़ता था। ये कल्चर है हमारा।
हाँ।
और उस पर गाना था कि <clears throat> मिलला से ज़्यादा लिहाज बा जरूरी, हमनी के खातिर ही लाज बा जरूरी, लाज बा जरूरी। और बोलता है कि अगर मैं सबका इंतजार करते करते कहीं मैं ही सो गया अगर, तो ना ही जगला पे चूड़ी बजैहा धनिया, बस दलनिए में खटिया बिछैहा धनिया, बस दलनिए में हो। ये कल्चर था। तो उस कल्चर को लेके हम लोग गाते थे। अब कट्टू जब मैं बाद में, ये मेरे भैया का गाना था, भैया ने ये गाया था। अब जब मैं आया तब देख रहा हूँ कि पूरा समाज बदल गया, पूरा गांव बदल गया। वो जो लड़का, अ, रात के अंधेरे में चोरी से मिलने जाता था, वो घर में खाला नहाला, ना ही केहू से तनिको लजाला। बदल रहा था ना, वो घर में ही खा रहा है, वो आंगनवे में, जहां अंगना तक जाने को मर्दों को अलाउड ही नहीं था।
साइकिल नहीं थी, साइकिल आ गया था, बाइक तो मोटरसाइकिल तो नहीं थी,
हाँ हाँ, तो ये सब जो चेंज आ रहा था, बदलाव आ रहा था, वो सब हम लोग गाने में दर्शा रहे थे।
उसको आप समझ रहे थे।
और वो उस समय एक और चीज़ हो रही थी कि उस समय के आज भी हो ही रहा है, आज तक चल ही रहा है, कि शादी के पहले ना लड़के ने लड़की को देखा है, ना लड़की ने लड़के को देखा है।
हाँ, तो अरेंज मैरिज में था।
अरेंज मैरिज भी आज भी है।
हम्म।
नहीं, अब तो देख लेते, अब तो कहीं नहीं है। अब आप भारत के किसी गांव में जाइए, हाँ वो तो <laughs> दो, दो मिनट का, दस साल पंद्रह साल पहले ही खत्म हो गया।
हाँ, मोबाइल आ गया, अब तो वीडियो कॉल पे देख लेते हैं। हाँ, तो उस समय
अब तो रिंग सेरेमनी से लेके और अ, क्या वेडिंग, प्री वेडिंग शूट सब गांव में भी है, मेरे गांव में पहुंच गया।
हाँ, उसमें देख ले। हाँ, तो उसमें क्या होता था कि भाई एक लड़का भी कुछ अपनी बचपन से उसकी उम्मीदें रहती है, वो फिल्में देखता है या कुछ भी उसके साहित्य पढ़ता है या जो भी, अब वो दिमाग में बना के रखा है कुछ और, लड़का भी लड़की भी, और दोनों को कुछ ऐसा मतलब शादी हो गया कि अब वो दोनों एक दूसरे से सीधे मुंह बात ही नहीं कर रहे हैं। और ये गांव में मैं देखता था, तो देखता था तो हम लोग, हाँ, तो वहीं पे गाना बना कि वो जो लड़का औरत बोलती है कि ए जी, तो बोला का रे, हाँ, पर कितनो प्यार से बोलाइला तो तू काहे डांटेला हो?
बहुत कॉन्फ्लिक्ट था हस्बैंड वाइफ में। ये ये वाला बहुत फेमस है आपका। हाँ।
बोले डांटी ना, कै दिन के नहीं ले रे, हट। तो वो बोलती है कुचुर कुचुर आंख करे बार भयल झौआ, बलम हो ले होता तेल गम कौआ। तो वो बोलता है कि तो अरे फुहर कम का शोर पूरा गौआ, छछुनरो का करबू तेल गम कौआ। तो ये उस समय जो प्रोफेसर लोग पढ़ाने जाते थे तो क्लास में ही गाना गाते हुए जाते थे।
अच्छा।
ये असर था कि आ, मैं तो पढ़ाई छोड़ के गायकी में उतर गया, लेकिन छोटा भाई पढ़ रहा था, हरिकेश और प्रवेश दोनों लोग पढ़ रहे थे।
हाँ।
तो वो लोग आगे बताते थे कि वो जो नमन का हेड मास्टर साहब हों, प्रोफेसर जो हैं, वो आते हैं क्लास में तो ये गाना गाते हुए आते हैं। अच्छा,
पह, पहली फिल्म हिंदी कौन सी देखी थी आपने, कुछ याद है?
पहली, हाँ हाँ याद है, नहीं नहीं शहंशाह नहीं, और वो भी फिल्म देखने इसलिए मिल गया था कि माता जी आई थी कलकत्ता, तो हम लोग पिताजी तो जाने नहीं देते थे, तो हम लोग बोले माई की फिल्म देखे क्या, तो उन्होंने तो ले जा सो दिखा लिया वह, तो उन्हीं के बहाने हम लोग देखे थे थिएटर में जाके।
शहंशाह। हम्म। कलकत्ता को कैसे देखते हैं आप?
बहुत कमाल की जगह है, हाँ, मतलब साहित्यकारों की धरती है, अरे कमाल।
है ना, डाइवर्स कल्चर है।
मतलब वहाँ रहने का एक और फ़ायदा मिला मुझे कि वहाँ जहाँ हम लोग रहते थे तो वहाँ हर ज़िले के लोग थे, बलिया के भी थे,
पूर्वांचल पूरा कलकत्ता ही जाता था, दिल्ली बहुत कम आता था।
छपरा के भी थे, गोपालगंज के भी थे, आरा के भी थे, सीतामढ़ी के भी थे। तो अब जब मैं फिल्मों में आया तो मुझे वो बड़ा काम किया कि मुझे पता था कि सीतामढ़ी के लोग कैसे बात करते हैं, पटना के लोग कैसे बात करते हैं, और उधर फिर आरा के कैसे बात करते हैं। तो उसका मैंने बहुत लाभ उठाया।
राजनीति कब तय किए थे? जब पूरा एकदम वेल सेटल्ड हो गए थे तब, या ये भी इच्छा हमारे यहाँ क्रेज बड़ा होता है, हम लोग बचपन से पोस्टर बैनर साटते बांटते रहते हैं, तो वहाँ भी लगता है कि एम एल एम पी बनना है।
बिल्कुल कहीं दूर दूर तक नहीं जाना था, मुझे नहीं बनना था, क्योंकि मैं आ, हमेशा मतलब लगभग दसवीं क्लास से ही ओशो को सुनना शुरू कर दिया था। और उनके हिसाब से राजनीति के लिए जो उनका मानना था, जिस तरह से उनको मैं सुनता था और बहुत ज़्यादा उनको सुनता था, तो ठीक नहीं था उनके हिसाब से। तो मैंने तय किया था कि मैं नहीं जाऊंगा। फिर मैं एक फ़िल्म कर रहा था अमिताभ बच्चन जी के साथ में, गंगा देवी। तो उसमें एक गाना था जो हम लोग दोनों एक साथ शूटिंग कर रहे थे, जिसमें मैं ये बोल रहा हूँ गाने में कि मुझे नेता बनना है और अमिताभ बच्चन जी मेरे पिताजी बने हैं और मुझे समझा रहे हैं कि तुम कोई भी काम करना, नेता मत बनना। तो उसके बाद जब शॉर्टकट हुआ और हम लोग ऐसे ही बैठे थे जैसे आप हम बैठे हैं और बात कर रहे थे उनसे, क्योंकि उनको उनसे ही शुरुआत किया फिल्म देखना, आपको बताया ही, और वो मेरे लिए भगवान जैसे और मेरे सामने ही बैठे हैं, तो मैं उनसे बैठ के बात कर रहा था।
भरोसा नहीं होता है ना एक आध बार जब कि टच करके भी देखता है आदमी है कि नहीं है ये।
हाँ, भरोसा नहीं हो रहा था। हाँ हाँ हाँ, तो हाँ तो लेकिन वो बहुत हाँ ऐसे इतने महान कलाकार हैं कि वो मुझे बहुत वो समझ रहे थे कि ये इतना मतलब मेरा बड़ा फ़ैन है कि ये डर रहा है मेरे सामने।
मुझे भी नहीं हो रहा है कि मैं आपसे बात कर रहा हूँ।
तो मुझे बहुत प्यार से समझाए समझाए और बोले कि देखो ये जो गाना है, जैसे इसमें मैं मना कर रहा हूँ तुमको, मैं जब चुनाव लड़ने जा रहा था तो मेरे पिताजी मना कर रहे थे कि मत लड़ो, लेकिन मैं नहीं माना और मैं जाके चुनाव लड़ा और फिर मैं बाद में समझा कि गलत कर दिया, फिर मैं छोड़ दिया। तो आज तुमको गाने में समझा रहा हूँ, समझ जाओ। तो मेरे मन में एक ये भी आ गया कि जब अमिताभ बच्चन जी कह रहे हैं कि हम राजनीति में गए लेकिन ठीक नहीं है, हम वापस अपने कलाकारी वाली दुनिया में आ गए, तो ज़रूर नहीं ठीक होगा। तो हमने मन में बना लिया कि हमको भी नहीं जाना है, हम अपना कर रहे थे, सब अपना अच्छा चल रहा था। जब प्रधानमंत्री जी दोबारा प्रधानमंत्री बनने के लिए उनका चुनाव हो रहा था उन्नीस में, चौदह में तो प्रधानमंत्री जी बने ही थे, और पूरा देश चाहता था कि उन्नीस में भी बने। तो एक देश का जिम्मेदार नागरिक होने के नाते मैं भी चाहता था कि फिर से बने, क्योंकि देश इनके नेतृत्व में अच्छा कर रहा है। और उस समय मेरे प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में महागठबंधन बना के सिर्फ इसलिए लड़ा जा रहा था कि इनको नहीं बनने देंगे।
लोकसभा चुनाव 2019 वाला।
हाँ, लोग, हाँ, उसमें कोई ये नहीं कह रहा था कि हम बनेंगे, कोई बनने के लिए नहीं, इनको नहीं बनने देंगे, इनको रोकने के लिए सब इकट्ठा हुए थे। तो मुझे लग भी रहा था कि ये ठीक नहीं हो रहा है, तो गड़बड़ है, क्योंकि एक आदमी अच्छा देश के लिए कर रहे हैं और पूरा देश चाह रहा है उनको, तो ये हमारे प्रदेश में ये क्या हो रहा है, ये थोड़ा हमको अटपटा लग रहा था। और मैं अपनी शूटिंग वूटिंग सब चली रही थी, तब तक एक मंच पे मुझे सम्मान मिलना था मुंबई में, और उस मंच पे आ, हमारे मुंबई के मुख्यमंत्री जी थे और आ, हमारे महाराज जी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री वो भी उस मंच पे थे, माननीय राज्यपाल जी भी थे, महामहिम जी थे। और वहीं महाराज जी ने मुझे ऐसा कहा कि आप आओ लखनऊ बात करना आपसे। तो मैं सोचा मेरे प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, मुझे बुला रहे हैं तो ठीक है, तो मेरे लिए सौभाग्य की बात है। फिर मैं चला गया वहाँ शूटिंग करने मथुरा। तो फिर एक दिन फ़ोन आ गया कि महाराज जी बुला रहे हैं, आप पहुँचो। तो मैं पहुँचा। तो उन्होंने कहा कि क्या कर रहे हो? मैं बोला शूटिंग कर रहे हैं सर। तो बोले कि आपको चुनाव लड़ना है, बताइए।
अच्छा, ये सीएम साहब का फैसला था आपको पॉलिटिक्स में।
हाँ, उन्होंने कहा आपको चुनाव लड़ना है, आप क्या चाहते हैं? मैं बोला सर एक ही चीज़ चाहते हैं कि इस देश के प्रधानमंत्री फिर से नरेंद्र modi जी बने। बोले बस जाओ फिर लड़ो। लड़ा दिए।
अच्छा, मतलब ये और कहीं से कोई ये ये जुगाड़ जोड़ तोड़ कुछ नहीं था, आपको बुलाया गया?
कुछ नहीं, कुछ नहीं, मुझे पूजनीय महाराज जी ने खुद कहा कि लड़ो तुम, और उन्होंने फिर लड़ा दिया। और जो इच्छा उनकी थी वही इच्छा मेरी थी, वही इच्छा पूरे देश की थी। और उसको मैं चाहता था कि मैं प्रधानमंत्री जी के सपोर्ट में मैं भी खड़ा हूँ। मैं एक छोटा सा ही, जैसे ये जो बन रहा है पुल बन रहा था तो गिलहरी भी लेके उसमें पत्थर डाल रहे थे।
तो अखिलेश जी के खिलाफ आप खड़े हुए।
हाँ, क्योंकि मुझे उनकी जो आ, आ, राजनीति में उनकी जो सोच है, जिस तरह का उनका नज़रिया है, वो मुझे पसंद नहीं है।
जैसे?
<clears throat> जैसे उनके मंच पे कोई व्यक्ति किसी महिला का अपमान कर रहा होता है, अभद्र भाषा का प्रयोग कर रहा होता है और वहीं वो बैठ के हंसते रहते हैं, ये मुझे समझ में नहीं आता है कि जयाप्रदा जी के बारे में अगर कोई कुछ बोल रहा है आपके मंच से, मंच पे बैठे हैं आप, आज रामायण के बारे में आप देख लीजिए, रामायण के बारे में जिस तरह की बातें हो रही है, राम भगवान पे सवाल उठा रहे हैं आप और आप चुप हैं।
चलिए इस पर तो आएंगे, इस पर तो थोड़ा कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगा, क्योंकि वो मैं बस अपनी तरफ, वो तुलसी जी ने, स्वामी तुलसीदास ने जो पंक्तियाँ लिखी है ना, उसमें जाति है।
हाँ,
आप तो मोहन भागवत जी ने कह दिया कि जाति पंडितों ने बनाई है, मोहन भागवत जी ने कहा है।
मैं क्या, नहीं नहीं ठीक है, कहने दीजिए, तो कोई भी कह सकते हैं, सब लोग अपनी अपनी राय रख सकते हैं, मैं अपनी राय रख सकता हूँ।
हम्म हम्म
तो जिस व्यक्ति को उन पंक्तियों की, लाइनों की अर्थ को अनर्थ करने की कोशिश कर रहे हैं, उनको पहले अवधि समझना चाहिए।
हम्म। हम्म हम्म
अवधि में ताड़न किसको कहते हैं?
हम्म।
देखने को कहते हैं कि का हो स्कूले आइल हवा पढ़न खातिर कि ताड़न खातिर। अब जब मुंबई का कोई आदमी ये बोलता है कि यहाँ से एक रिक्शा मारो और यहाँ चले जाओ, तब तो आप यही कहेंगे नहीं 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 नहीं,
उसमें जानते हैं, सुनिए ना, इसमें हम आपसे दूसरे मामले में बात, इसमें तेली, कुम्हार, सुनिए ना, निषाद, तमाम जातियों के लिए लिखा गया, चूंकि उस समय जाति व्यवस्था अपने शबाब पर थी, चूंकि कबीर ने भी उससे पहले लिखा है, संत रैदास ने भी उससे पहले लिखा है, वो चलिए एक दूसरा विषय हो जाएगा, है
हम बात नहीं नहीं, वो दूसरा विषय नहीं है सर। क्या है कि उस
उस पर डिबेट कीजिएगा, थोड़ा लंबा खींच जाएगा, है?
हंड्रेड परसेंट हम करेंगे, हम करेंगे डिबेट उस पर, इसलिए करेंगे कि खुद भगवान कृष्ण जब कहते हैं कि येषां न विद्या न तपो न दानम ज्ञानम न शीलम न गुणो न धर्मम ते मृत्यलोके भुवि भार भूता मनुष्य रूपेण मृगाश्चरन्ति।
हाँ।
जिसके पास तप नहीं है, ध्यान नहीं है, ज्ञान नहीं है, बुद्धि नहीं है, विवेक नहीं है और उसके पास शिक्षा नहीं है, उसको मनुष्य का जन्म तो मिल गया पर वो जानवर के समान है।
अच्छा एक बात बताइए, मैं एक नॉर्मल सवाल पूछ रहा हूँ, मुगल भी थे, अंग्रेज भी थे, गुलाम तो सब थे, आपको नहीं लगता है कि इस देश में जब आप अभी वही जाति जनगणना की बात हो रही है, खुद प्रधानमंत्री ने भी 2014 में कहा था कि मैं पिछड़े समाज से आता हूँ, ओबीसी क्लेम करते हैं, 27 मिनिस्टर उन्होंने आपको यूपी से सबसे ज़्यादा बनाए।
जी।
आप नहीं मानते कि इस देश में जाति के आधार पर लोगों को पढ़ने दिया गया, कुछ लोगों को नहीं पढ़ने दिया गया, जाति की वजह से कुछ लोगों के पास ज़मीनें हैं, जाति की वजह से कुछ नहीं है? मुझे नहीं पता आपने इस को महसूस किया कि नहीं।
इसी के लिए तो, इसी के लिए तो सर संविधान बना है ना, कि ताकि जो पिछड़े रह गए उनको भी प्रावधान मिला कि इनको थोड़ा इनको हिस्सा दीजिए भले।
हाँ। तो आप कैसे कह रहे हैं कि जातियां, सर आप डॉक्टर अंबेडकर भी हुए, एनालिसिस ऑफ कास्ट लिखा है उन्होंने, रिडिकल्स ऑफ हिंदुइज्म लिखा है, हमारी मत मानिए, गुरु नानक साहब को तो मानेंगे, उन्होंने कहा है नो रेस, नहीं नहीं, नो रेस नो कास्ट, उन्होंने उस समय कहा, कबीर ने कहा है, रैदास ने कहा है कि बहुत सारी चौपाइयाँ हैं, मैं कहेगा तो मैं सुनाऊंगा, लेकिन मैं उस पर जाना नहीं चाहता क्योंकि वो बड़ा कॉन्फ्लिक्ट है उसमें।
ठीक है, ठीक, सबको मानेंगे, आपको भी मानेंगे, आपको क्यों नहीं मानेंगे? जी।
अब तो मोहन भागवत जी ने भी मोहर मार दिया है कि भैया जाति तो बनाई है लोगों ने, लेकिन वो, इसलिए वो जो भी क, जो भी कलाकार हैं कभी अपने हिसाब से लिखते हैं।
जाति जो होती है ना, वो आदमी के जन्म से नहीं होनी चाहिए।
हम्म, हम्म, नहीं, होनी तो जाती ही नहीं चाहिए। इस
नहीं नहीं नहीं, अगर बनी है, अगर बनाई भी गई है, अगर बनाई भी गई है, होना तो नहीं चाहिए, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, होना तो एकदम नहीं चाहिए।
हाँ। हाँ। हाँ।
लेकिन हाँ, लोगों का जैसे क्या है कि आप अगर पढ़े लिखे हैं, आपके पास बुद्धि है तो है आप ब्राह्मण, आपके पास बुद्धि है।
टैलेंट के आधार पर लोगों को मौका मिले। हाँ। तो ऐसा है नहीं ना, लेकिन आप आप देखिए, आप, मैं फिर मैं कह रहा हूँ ना, मेरा काम है सोशल जस्टिस पर, आप नहीं भरोसा करेंगे।
हम्म
अच्छा हुआ आप कॉलेज यूनिवर्सिटी नहीं गए।
हम्म
अगर आप बहुत ज़्यादा कॉलेज यूनिवर्सिटी जाते ना तो आप इतने डरपोक और दब्बू हो जाते, नंबर काटा जाता है सर आज भी।
हम्म
AIIMS, Safdarjung, J N U, D U जैसे यूनिवर्सिटी में खासकर अभी बैकवर्ड क्लासेस के जो जो बच्चे हैं वो सबसे ज़्यादा संख्या में क्वालिफाई कर रहे हैं, जो क्योंकि उनकी संख्या ज़्यादा है तो वो क्वालिफाई कर रहे हैं।
हम्म संख्या ज़्यादा है।
बहत्तर हज़ार सीटें डी यू में खाली रख, रख दी जाती है, तमाम तरह के छल परपंच किए जाते हैं।
जी।
तो ये चलता है, ये जो, जो अभी
उसमें क्या है ना, उसमें क्या है कि प्रकृति का भी कुछ नियम है, प्रकृति का भी कुछ नियम है कि चीज़ों को वो बैलेंस करेगी। देखिए, हम लोग इंसान हैं, अगर हम कुछ अनर्थ या कुछ गलत करने की कोशिश करेंगे तो उसको प्रकृति संभालेगी। प्रकृति भी इस मानते हैं कि नहीं आप इसको? आज आप देखिए कि जो पूरे दुनिया को घर में बैठा दिया, उस कोरोना वायरस का वज़न कितना था टोटल? एक ग्राम या दो ग्राम। तो सब कुछ हमारे आपके और सबके हिसाब से नहीं होता है।
नहीं सर, सुनिए ना सर, पहले डायरिया से सबसे ज़्यादा मौत जो होती थी ना, डायरिया से होती थी पूरी दुनिया में।
हम्म हम्म
विज्ञान ने ओ आर एस बनाया, मौत रुक गई।
हम्म
पहले जो फ्लू होता था, कालरा फैलता था, प्लेग फैलता था, लोग मर जाते थे। विज्ञान जब पहले हम लोग चार भाई बहन, पांच भाई बहन, सात सात बच्चे लोग करते थे, क्योंकि चाइल्ड डेथ रेस डेथ बहुत ज़्यादा था।
हम्म बहुत ज़्यादा था, बहुत ज़्यादा
अब जब विज्ञान आया, दवाइयाँ आई, टेक्नोलॉजी आई, अब तो कैंसर, पहले लोग नहीं कहता था चलते चलते चल दिए, मतलब हार्ट अटैक से लोग मरता था।
मरता था।
अब तो एंजियोग्राफी, एंजियोप्लास्टी है। तो मैं कैसे समझाऊं आपको, मैं जैसे आजकल भूकंप हुआ सीरिया में या यहाँ, मैं ये मैं ये नहीं कह रहा हूँ प्रकृति नहीं है, प्रकृति तो है, नेचर तो है, लेकिन चीज़ें तरक्की हुई है, विज्ञान ने तरक्की की है, पढ़ना लिखना, दवाई, पढ़ाई लिखाई सब तरक्की हुई है, इंसान डेवलप हुआ है, सब कुछ किसी के सहारे नहीं छोड़ा है इंसानियत ने।
जी जी। ये सब भी बदलाव हो ही रहा है ना। तो बाकी नहीं नहीं छोड़ा नहीं है, छोड़ा
लोगों ने इस जीवन को बेहतर करने के लिए, इस धरती को बेहतर करने के लिए, मानवता की सेवा के लिए दवाई से लेकर जहाज तक बनाया है।
बनाया बनाया बनाया, ये तो है। और यही तो देखिए क्या है, जो इंसान है उसको क्यों ऐसा बोला जाता है कि इसकी जिम्मेदारी है, इंसान की जिम्मेदारी कि वो सबका ध्यान रखे।
कहते हैं जैसे हम लोग, यही एक लाइन मुझे बड़ी अच्छी लगी थी कि man has won his dominant position on this planet by command over technology, thus while he adjust himself in nature but man can change it for his own comfortable and hospitable life. आदमी ही है जो इसको अपने हिसाब से बदल लेता है, एसी बना लेता है, एयर कंडीशन बना देगा, आपको गर्मी को ठंडा बना देगा। इस कमरे में गर्मी हो रही है, अभी एसी चालू कर दीजिए, तो ये इंसान कर सकता है। तो इंसान के जिम्मे ये दिया गया कि बाकी सबका भी ध्यान रखो आप।
प्रधानमंत्री, मैं पता है मेरी अपनी निजी राय है, मैं आपसे इसलिए पूछ सवाल पूछ रहा हूँ इसलिए, उन्होंने बहुत सड़कें नापी है देश। एक आदमी सबसे, मैंने लोग उनके कहानी सुनाते हैं जो सीनियर पत्रकार हैं कि वो दस दस घंटा आठ आठ घंटा यही BJP हेडक्वार्टर में खड़ा रहते थे कि एक बाइट चल जाए, ट्रेन, लोकल ट्रेन, वो नब्ज जानते हैं देश का कब क्या बोलना है। चूँकि एक आदमी चालीस साल सड़कों पर घूमेगा बिना पैसा बिना तकलीफें उठाएगा तो वो नब्ज जान जाता है। आप लोग भी उसी कैटेगरी से हैं कि आप लोगों ने गरीबी देखी, स्टारडम देखा, अमीर हुए तो नब्ज जानते हैं। कितनी प्रधानमंत्री से जब मिलते हैं तो सबसे बेस्ट चीज़ क्या लगता है?
सबसे बेस्ट चीज़ मुझे उनकी नीयत लगती है। उनके नीयत में देश का तरक्की, देश की जनता की तरक्की, ये साफ दिखती है। उनके हर कदम पे उनकी नीयत बड़ी नेक है, ये मुझे बहुत अच्छा
लेकिन लोग तो कह रहे हैं कि एक स्पेसिफिक कॉर्पोरेट, आज राहुल गांधी का भाषण देखिए, खैर वो तो अपोजिशन के हैं, एक सेंटीमेंट बन गया है देश में, क्योंकि हम भी लोग ग्राउंड पर ही रहते हैं, प्रधानमंत्री को भी पता है, वो चूँकि सबसे ज़्यादा सेंटीमेंट समझते हैं, वो किसान आंदोलन कर रहा था, उन्होंने सेंटीमेंट समझा, वापस ले लिया। लोग कह रहे हैं कि कॉर्पोरेट, कुछ कॉर्पोरेट हाउसेस के बहुत करीब हो गए हैं वो।
लगता। देखिए, विपक्ष का काम ही है कि वो आरोप लगाए, पर जिस बात को लेके आरोप लगा रहे हैं पहले उस पर पढ़ाई नहीं करते हैं। जिस चीज़ की इतना हो हल्ला हंगामा खड़ा कर रहे हैं उसकी जांच तो कर लीजिए कि वो जिसके ऊपर आप इतना बड़ा बड़ा आरोप थोप रहे हैं वैसा कुछ हकीकत में है, ऐसा हुआ है कि नहीं हुआ है। बिना डॉक्यूमेंट के ये तो बचकाना हरकत है ना कि आप सदन में किसी के ऊपर आरोप लगा रहे हैं बिना वहाँ डॉक्यूमेंट रखे हुए।
तो सारी जांच एजेंसियां तो आप ही के पास है ना,
नहीं तो करिए ना जांच, अगर आपके पास प्रमाण है।
सरकार ही करवाएगी ना।
नहीं नहीं, सरकार ही
देखिए मनमोहन सिंह की सरकार थी, हम लोग उस समय चैनल में थे, सर मनमोहन सिंह की सरकार थी, हम लोग चैनल में थे, यही BJP प्रोटेस्ट करती थी, आ, तो इस्तीफा होता था।
करेंगे, सरकार ही करेंगे। आप पहले अपना आरोप क्या है जो आरोप लगा रहे हैं वो पहले सही है कि नहीं वो उसको तय करिए, जांच तो होगी, उसमें कहाँ दो राय।
अरे आरोप तो कहेगा तो देखिए टू जी घोटाला, कोल स्कैम, इसमें सारे आरोपी को कोर्ट ने बरी कर दिया, लेकिन सबका इस्तीफा हो गया था, सब लोग जेल चले गए। ये राजा जेल चले गए थे, कनिमोरी जेल चली गई थी, और वो कोल स्कैम कोर्ट ने कह दिया, इवन विनोद राय ने माफ़ी मांग ली कि भैया ये ठीक नहीं था।
जिस आदमी पे आरोप लगा रहे हैं, यही ना कि उन्होंने बैंक से जो कर्जा लिया, ठीक है, उस
नहीं नहीं नहीं, प्रधानमंत्री पर आरोप नहीं है। लोग ये कह रहे हैं कि अकाउंटेबिलिटी तय हो, चूंकि एक कॉर्पोरेट अगर एक फ्रॉड की बात आ रही है सामने, प्रधानमंत्री कर्जा दिलवाए नहीं दिलवाए ये भी इशू नहीं है। एक सरकार की जिम्मेदारी सेबी बनी हुई है, ईडी है, अगर आप पर मंडी मनी लॉन्ड्रिंग का आरोप लगता है तो जांच हो, ये बात कह रहे हैं लोग।
तो कहाँ कोई पीछे हट रहा है? जांच हो, क्या दिक्कत है? जांच तो होनी चाहिए।
चलिए मैं दूसरे पर आता हूँ। मैं ये बात जानता हूँ कि नरेंद्र modi को हराने के लिए ना कोई Nirahua जैसा आदमी जो सड़क से निकला है ना, उसी को आना होगा। जो सेकेंड जनरेशन के लीडरशिप हैं वो उनकी उतनी राजनीतिक समझ नहीं, क्योंकि वो तमाम ऐशो आराम में पलते हैं, तो उनकी देश की नब्ज नहीं है। क्या लगता है RAHULGANDHI ने जितना सड़क नाप दिया है, कुछ तो सामाजिक समझ बढ़ी होगी, देश की नब्ज टटोल पाए होंगे,
ना, और बचकाना बात करने लगे, और ज़्यादा बचकाना बात करने लगे।
लेकिन पैंतीस सौ किलोमीटर नाप दिया।
वही तो गलत, जो जिस बात पे गए, किस बात पे गए? भारत टूट गया क्या? उनके कुछ लोग दीवालों पे लिख देते हैं कि भारत तेरे टुकड़े होंगे, और वो चल दिए भारत जोड़ने, उनको लगा कि टुकड़ा हो गया।
मैं modi जी का एक बात के लिए फ़ैन हूँ। पहले जो है ना इस देश में जब तक CONGRESS थी तो इनकम टैक्स, ईडी, सीबीआई की जांच पता है किसको होती थी? मुलायम सिंह यादव, लालू यादव, MAYAWAti, हेमंत सोरेन, शिबू सोरेन, मतलब जितने दलित पिछड़े आदिवासी नेता थे उनकी जांच होती थी। modi जी के राज में देख रहे हैं कि जितना विपक्ष के लोग हैं बिना जाति देखे सबके यहाँ रेड पड़ता है, सबके यहाँ जांच होती है। ये है, ये एक ये पार्शियलिटी नहीं हो रही है। CONGRESS के दौर में ये था, सब लोग इनकम टैक्स ईडी का इस्तेमाल करते हैं जिसकी भी सरकारें रही, modi जी अछूता नहीं। लेकिन modi जी के राज में कि जो भी अपोजिशन में है, चाहे कोई जाति का हो कोई पार्टी का हो, भैया BJP के साथ नहीं है तो जांच से आपको गुजरना पड़ेगा।
ऐसी कोई बात नहीं है। अगर किसी पे कुछ आरोप होगा तो जांच हो रही होगी, और ऐसा उसमें कोई जाति या कोई विपक्ष या पक्ष ऐसा थोड़े देखा
परेशान करने के लिए नहीं होता। सरकार जिसकी सत्ता होती है वो परेशान नहीं करता है।
नहीं नहीं, क्यों कर?
YOGI जी संसद में खुद रोए थे, अखिलेश यादव की सरकार थी, उन्होंने कहा था कि हमको परेशान किया जा रहा है स्पीकर महोदय, हमको आप हमारे कस्टोडियन हैं, आप हमारी मदद कीजिए।
हाँ, क्योंकि वहाँ पूरा गुंडा राज चल रहा था उस समय, और सरकार तो ब- जिस जिसको मुख्यमंत्री जनता ने चुना था वो नहीं चला रहे थे ना, गुंडे माफिया ये लोग चला रहे थे वहाँ पे सरकार। वो तय करते थे कि क्या होगा क्या नहीं होगा। तो वैसे में तो अ, किसी को भी परेशान कर सकते हैं गुंडे माफिया लोग।
लास्ट डेस्टिनेशन क्या है आपका इसके बाद, पॉलिटिक्स में एमपी के बाद?
वो हम लोगों को थोड़े पता होता है, हम, हम लोग कुछ नहीं, कुछ नहीं।
पता कुछ तो एम किया होगा आपने।
जो आपने आशीर्वाद दिया, हम गाना गा रहे थे, हमको आशीर्वाद दिए आप, हम फिल्म करने गए, आपने हमको आशीर्वाद दिया। फिर यहाँ इस क्षेत्र में मौका मिला कि आप एक चुनाव लड़िए, तो यहाँ भी जनता ने आशीर्वाद
अच्छा, मान लीजिए आपको मंत्री अगर मंत, मतलब आपको कोई एक ड्रीम प्रोजेक्ट होगा देश में, सब जैसे प्रधानमंत्री जी ने नया संसद बनवाया, उनके ड्रीम प्रोजेक्ट में था कि मैं मेरे समय में अब अब भारत में जब तक डेमोक्रेसी रहेगी नरेंद्र modi के नाम को आप नहीं मिटा सकते हैं, क्योंकि उन्होंने एक लकीर खींच दी, नया पार्लियामेंट उन्होंने बना दिया।
हम्म। जी।
आपकी भी तो कोई एक ड्रीम होगा ना कि मुझे अगर मंत्री बनाया जाए या प्रधानमंत्री बनाया जाए तो?
मेरा ऐसा कुछ नहीं है, मुझे जो समय के साथ मिलता है बस वही ठीक है मेरे लिए, और उसी को ईमानदारी से निभाने की कोशिश करते हैं। अगर फिल्मों में मौका मिला तो खूब ईमानदारी से रात दिन मेहनत करके फिल्में बनाएँ और खूब अपने जनता का मनोरंजन किया। अभी जब मुझे सेवा करने का अवसर मिला है तो मैं पूरा समय सदन के बाद आजमगढ़ में रहता हूँ, और उनकी जो उम्मीद है मुझसे कि वो लोग बोलते हैं, गांव के लोग बोलते हैं कि भैया तो होके बना देनी जा, अब कुल तू बनावा।
नहीं, आप पर दबाव तो होगा। आपने आ, आ, मतलब ये अखिलेश यादव की फैमिली के धर्मेंद्र यादव को हराया है, तो लोगों को उम्मीदें तो होगी।
तो उम्मीद पे खरा हम लोग इसलिए उतर पा रहे हैं क्योंकि जो पूजनीय महाराज जी हैं, जो हमारे प्रधानमंत्री जी हैं, ये सब लोग जो है उनके लिए काम शुरू से ही कर रहे थे। तो हम जब गए उनके बीच में और उस काम में थोड़ा और तेज़ी हम लेके आ गए, क्योंकि हम वहीं रह रहे हैं, तो हम आके इनसे भी मांग ले रहे हैं, उनसे भी मांग ले रहे हैं।
क्या है आपकी प्रायोरिटी?
यही है कि मतलब वहाँ के जो जनता है उनको सारी सुख सुविधाएं मिले, जो भी केंद्र से जा रही है वो भी मिले, जो प्रदेश से जा रही है वो भी मिले, और वो कहीं वंचित न रह जाएं, हर व्यक्ति को उसका हक मिले। और हम लोग उसमें जितनी मेहनत करना है वो हम कर रहे हैं, भाग दौड़ कर रहे हैं कि भाई आजमगढ़ में रिंग रोड भी बन जाए, आजमगढ़ में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा भी बन जाए, आजमगढ़ में जो सड़कें ख़राब है वो बन जाए। अभी 202 करोड़ रुपया सड़कों के लिए अभी अभी तुरंत आया है। तो ये भाग दौड़ हमारे जिम्मे है कि जनता ने अपना प्रतिनिधि चुना है, हम उनका प्रतिनिधि बन के और मंत्रालय में और बाकी जो हमारे मुख्यमंत्री जी हैं महाराज जी, उनके पास सब जगह दौड़ते हैं, भागते हैं और बताते हैं कि जनता की ये समस्या है, जनता की ये मांग है। वो यहाँ पे एक पुल मांग रहे हैं, यहाँ पे एक सड़क मांग रहे हैं, यहाँ पे ये चीज़ें मांग रहे हैं, और वो सारी चीज़ें बड़ी आसानी से मिल जाती है और वो जनता खुश है उनको।
यादवों के लिए खास डिमांड है आपके अहिर रेजिमेंट।
हाँ ठीक है, जिसका जो मैंने कहा ना कि जिसका जो हक है वो मिलना चाहिए, तो मैंने उनके हक की आवाज़ को भी बुलंद किया, क्योंकि ये मांग आज से नहीं है, ये मांग बहुत पहले से चल रही है।
नहीं, उनका इतिहास भी रहा है। चीन के युद्ध में उन्होंने रेजांगला में अहिर रेजिमेंट ने बहुत ताकत दिखाई थी, बाद में ख़त्म कर दिया गया।
जांगला में
जबकि अभी कई रेजिमेंट हैं, जाट रेजिमेंट, सिख रेजिमेंट हैं।
हाँ हाँ, तो वही इसीलिए मैं प्रधानमंत्री जी से भी और भारत सरकार से और सभी लोगों से ये निवेदन किया कि ये बनना चाहिए, ये मांग एकदम जायज़ है और ये बन जाना चाहिए।
अच्छा, दूध निकालना भूल गए हैं, अभी आता है आप हैं?
आता है, आता है।
ये लोग क्या कहेंगे उनको जिन्होंने पूरे यादव कम्युनिटी को, यार ये दूध निकालने वाले हैं, घुटने में इनका अकल हो, जबकि लालू यादव हो गए, मुलायम सिंह यादव हो गए, फिल्मों में भी हैं लोग, तमाम तरह के काम करे, एक जाति के साथ टैग भी लगा दिया गया। आप कह रहे हैं जातिवाद है, ये नहीं है,
अरे भाई तो कोई नहीं, आप प्रूफ कर दीजिए कि आपके पास दिमाग है, बात खत्म।
लेकिन
अगर आप पे कोई गलत आरोप है तो आप उसको सही कर दीजिए, दिखा दीजिए दुनिया को।
टैग लग जाता है तो बुरा तो लगता है ना।
क्या बुरा लगेगा अगर आपको बुरा कुछ, देखिए आपके बारे में अगर कोई सही बात हो रही है तो सही है, बुरा मानने की बात नहीं है।
हम्म।
और अगर कोई गलत बात हो रही है और आपको लग रहा है कि नहीं ये गलत हो रहा है, ऐसा तो हम नहीं है, तो आप उसको गलत साबित कर दीजिए, आप प्रूव कर दीजिए कि आप ऐसे नहीं है जैसा आप सोच रहे हैं।
लेकिन ये तो चलिए, मतलब आप यादव हैं या कुर्मी हैं तो थोड़ा एक बीच का कंडीशन है। सोचिए उनके बारे में जो जिनको अछूत बना दिया गया, शेड्यूल कास्ट, आप भी गांव से, हम भी गांव से, एक मोहल्ले में किनारे की तरफ उनका घर होता है, न ज़मीन है न पढ़ाई है, कुल मिला जुला के एक संविधान बना, उसमें थोड़ा सा उनको रिजर्वेशन का प्रावधान मिला, उससे भी लोग नफरत करते हैं। उस वो भी आप नहीं मानेंगे कि जातिवाद है?
मुझे लगता है कि उसी चीज़ को तो प्रधानमंत्री जी जहाँ जाते हैं, आप देखिए कि जब काशी विश्वनाथ में गए वो, तो उनका पैर धोते हैं वो, जो साफ सफाई करने।
पैर धो या नौकरी चाहिए उनकी। जानते हैं सफाई कर्मचारियों का प्राइवेटाइजेशन हो गया। ये गरीबी सर एक मकड़जाल है। दस हज़ार जो कमाएगा वो क्या पढ़ाएगा, क्या लिखाएगा, क्या खाएगा। पहले उनको चालीस, वाल्मीकि समाज के लोग ज़्यादातर सफाई कर्मचारी थे, चालीस हज़ार पचास हज़ार तनख्वाह हो गई थी, लोग डॉक्टर इंजीनियर प्रोफेसर बनने लगे थे। फिर वो नौकरी प्राइवेटाइज हो गई। प्राइवेटाइजेशन को लेकर आपकी क्या राय है? ये सरकारी नौकरियां रहनी चाहिए या प्राइवेटाइजेशन हो जाए?
देखिए कोई भी फैसला जो है वो पूरे देश के हित को रख के लिया जाता है। किसी खास, आप कहेंगे कि इनके हिसाब से हो जाए, उनके हिसाब से हो जाए, कोई भी चीज़ तो वो नहीं होता है। पूरे देश का हित किसमें है?
आरक्षण पर आपकी क्या राय? आरक्षण रहे या खत्म हो जाए?
मेरी क्या राय है, जो पूरे देश की राय होगी वो होगा, मेरे राय से क्या फ़र्क पड़ता है।
नहीं, आपका व्यक्तिगत राय क्या है?
नहीं नहीं, मेरे इसमें
ये आप पॉलिटिकली जवाब दे रहे हैं, हाँ या ना?
नहीं, इसमें मैं इसलिए कुछ नहीं बोल सकता कि आ, मैं नहीं, मेरा कहना ये है कि जो होता है ना कि इसमें आप क्या चाहेंगे, तो मैं देश के साथ जाना चाहूँगा।
कॉम्प्लिकेशन है।
पूरा देश जो चाहता है वो मैं भी चाहता हूँ।
पूरा देश चाहता है मतलब आप मान लीजिए, आप मान लीजिए आपके हाथ में फैसला है, पावर है, आरक्षण रहेगा या खत्म होगा, तो क्या करेंगे?
मतलब देश नहीं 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 नहीं, ये सब मुझे मत फंसाइए। <laughs> जनता जो चाहे वो, मेरे चाहने से कुछ ना, जनता।
जाति जाति जनगणना पर क्या रहा है आपकी, जो एक कास्ट सेंसस की डिमांड हो रही है?
अब उसके बारे में मैं बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं रखता हूँ, तो इसलिए मैं उसके बारे में क्या बोल सकता
आप ही के पार्टी के दो बड़े नेता थे पहले, एक हुकुमदेव नारायण यादव और गोपीनाथ मुंडे थे। जब BJP की CONGRESS की सरकार थी, मनमोहन सिंह थे, तो आप ही, इसलिए हम पॉलिटिक्स पर नहीं आना चाह रहे थे, हम आ गए अब। तो उन्होंने ज़बरदस्ती जाति जनगणना करवाया था और वो करवाया भी गया, दस हज़ार करोड़ का खर्चा भी हुआ और उसके आंकड़े जारी नहीं किए गए।
अच्छा।
अभी यूपी में आपका जाति जनगणना सबसे बड़ा यूपी बिहार में मुद्दा है, पॉलिटिकल मुद्दा है।
हम्म तो क्या उसमें क्या हो रहा है? नहीं हो रहा है, मतलब क्या हो रहा है?
कहाँ नहीं, केंद्र सरकार ने मना कर दिया है कि हम अभी जाति जनगणना नहीं कर, और जो करवाए हैं उसका भी आंकड़ा नहीं जारी करेंगे और नहीं भी कर, करवाएंगे भी नहीं।
तो कुछ होगा मैटर जिसकी वजह से नहीं हो रहा होगा, कुछ तो देश हित ही होगा, क्योंकि प्रधानमंत्री जी जो भी फैसला लेते हैं वो देश हित में लेते हैं। और पूरे एक भारत श्रेष्ठ भारत की अगर कोई व्यक्ति कल्पना करके चल रहे हैं तो कुछ तो कारण होगा जिसलिए नहीं कर रहे होंगे।
मतलब प्रधानमंत्री, मतलब मैंने सुना है कि बहुत, मैं तो एक दो बार मिला हूँ, मुख्यमंत्री थे तो मैं एक शो में गया था गांधीनगर, ऐसे मैंने 2014 के चुनाव में रैलियाँ भी उनकी देखी, अब तो प्रेस कॉन्फ्रेंस होती नहीं है। क्या, क्या ऐसा मतलब एक, एक करिश्माई व्यक्तित्व लगता है आपको? जब आप मिलते हैं उनसे तो सब कुछ सुन्न हो जाता है। आप तो कई बार मिले होंगे।
प्रधानमंत्री, हाँ, तो प्रधानमंत्री जी का क्या है कि वो तो जिस तरह से उनके नेतृत्व में हमारा देश, देखिए आप कोरोना काल में बाकी देशों को देख लीजिए, उनकी क्या हालत हो रही है, बाकी देश को देखिए, बड़े-बड़े देश को देखिए, पर वो करिश्माई नहीं होते तो कैसे हमारे देश को उस विकट संकट से निकाल करके और उसको लगातार तेजी से आगे ही बढ़ाते ले जा रहे हैं।
सबसे ज़्यादा डेथ रेशियो रहा है भारत में, इतनी अव्यवस्था कहीं नहीं थी। पता नहीं टीवी अखबार नहीं दिखाता है, चूँकि यही टीवी अखबार मैं 2000 मैं बहुत 2006 से नौकरी कर रहा हूँ टीवी में और 2015 तक किया है। सही कह रहा हूँ सर, अगर दूसरी सरकार होती ना, गैर BJP गैर आरएसएस, तो ये टीवी अखबार वाले खाल खींच लेते जितनी अव्यवस्था।
अब भाई आप टीवी वाले हैं, आप ज़्यादा जानते हैं उसके बारे में, तो मैं उतना नहीं जानता जितना आप जानते हैं।
अच्छा चलिए, ये एक अच्छा लगा, शुक्रिया आपने जवाब दिया। ये सिंप्लिसिटी कहाँ से आती है आपको? ये बाय चॉइस है या बाय बर्थ है?
क्योंकि एक सांसद होना वो भी पूर्वांचल के लोगों में एक बड़ी हनक होती है। हमारे यहाँ तो मुखिया जी की इतनी हनक होती है कि पूर्व मुखिया लगा के आप देखा है कि नहीं, बोलेरो हो या स्कॉर्पियो हो, अब तो सब लोग शायद फॉर्च्यूनर पे चलते हैं।
जो हाँ।
लोग मुखिया में भी पूर्व मुखिया भी हैं, अगर कोई तो लिखवा के चलते हैं पूर्व मुखिया।
जी।
लेकिन आपको देख के लगा, मतलब मज़ा आया बात करके भी, और इतनी सिंप्लिसिटी कैसे, मतलब ये आसान नहीं है इतना स्टारडम देखना, फिर सांसद होना है, इतना सफल होने के बाद भी इतनी सिंप्लिसिटी।
क्योंकि नहीं, क्योंकि हनक के लिए बने नहीं है। जैसे आपने जो बात कहा कि अगर कोई व्यक्ति हनक पाने के लिए कोई चीज़ करता होगा तो उसको वो चीज़ आएगी। हम तो जो हमारी जनता ने इतना आशीर्वाद दिया, इतना प्यार दिया, आप खुद ही इस बात को मान रहे हैं और आपने कहा भी कि एक साधारण से कद काठी का लड़का जो,
नहीं, मुंबई में इन्फेरिटी है, वो फिल्म इंडस्ट्री बहुत कास्टिज्म है वहाँ, तो नेपोटिज्म भी है।
हाँ मैं वही कह रहा हूँ, और ठीक है कोई बात नहीं, पर फिर भी जाके हम लोग अगर वहाँ पे काम कर रहे हैं तो ये सिर्फ और सिर्फ जनता की देन है।
हम्म हम्म हम्म।
और हमारे जो दर्शक हैं उन्होंने वो प्यार आशीर्वाद दिया हमको। उसके बाद उससे भी ज़्यादा कर्जा अब लाद दिया जब मुझे वहाँ से मौका मिला और उन्होंने मुझे वहाँ सेवक चुन भी लिया। तो मुझे लगता है कि अब उनकी सेवा करना ही मेरे लिए सर्वोपरि है। तो सेवक
लेकिन BJP ने आपको मानते कि नहीं, BJP ने आपको यादव पोस्टर बॉय बनाया है, मतलब चूंकि वहाँ यादव फैमिली है तो पूरे यादव वोट की रिस्पॉन्सिबिलिटी BJP के लिए आपके कंधे पर है कि NIRAHUA जो है वो पूरा यादव वोट लाएंगे BJP के लिए। पिछला चुनाव में, चाहे वो पिछला चुनाव आपका हो अखिलेश जी के खिलाफ या फिर धर्मेंद्र जी के खिलाफ जो आपने चुनाव लड़ा, आप यूपी में कम से कम यादव कम्युनिटी की वोट की जिम्मेदारी तो आपकी है, पोस्टर बॉय हैं आप।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। वहाँ पे देखिए, हम लोग सिर्फ अगर जीत पाते हैं या हम जीते हैं तो उसके पीछे एक ही कारण है। प्रधानमंत्री जी की जितनी कल्याणकारी योजनाएं घर घर तक पहुंची, गांव-गांव तक पहुंची, वो एकदम गरीब से गरीब आदमी जो मतलब ढूंढ ढूंढ के, अभी आप जाएंगे उत्तर प्रदेश में तो देखेंगे कि जो वनवासी जाति के लोग हैं, कोई एक व्यक्ति बचा ही नहीं होगा जिसका घर पक्का नहीं बना दिया।
अच्छा, शाखा में कभी गए हैं आप, आरएसएस की शाखा में?
हाँ, मैं तो बहुत बार गया हूँ।
अच्छा, जाते हैं, वनवासी शब्द निकला इसलिए मैंने कहा।
नहीं, मैं वो कोई और शब्द होगा तो
आदिवासी होता है ऐसे, जो शाखा वाले वनवासी बोलते हैं उसको, जो आरएसएस के कैडर हैं।
नहीं, मैं इसलिए नहीं, सॉरी, वो उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ।
नहीं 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 नहीं, वो अन्य, कोई इलीगल शब्द नहीं है।
नहीं नहीं, मैं क्यों बोला वो मैं बता दूं पहले। हमारे यहाँ जो चुनाव लड़े थे अभी आ, हमारे गाजीपुर में, उनका वो टाइटल लगाते हैं, तो मुझे लगा कि शायद वो लगाते हैं तो शायद यही उनका नाम होगा, इसलिए मैंने कहा, क्योंकि हमारी ही विधानसभा है जखनिया, जहाँ से वो चुनाव लड़े थे, एक है उनका पूरा नाम भूल रहा हूँ, पर वो टाइटल लिखते हैं बनवासी, तो मुझे लगा कि शायद वो लोग यही लिखते होंगे, बाकी
हम्म हम्म अच्छा, आपको यादव होने का फ़ायदा नहीं मिला YOGI जी की नज़र में? आप इसलिए भी तो आए होंगे ना कि उनको एक याद, यूपी में बारह चौदह परसेंट एक कम्युनिटी की संख्या है बिहार यूपी में, तो आपको नहीं लगता है पूरा बिहार हो या यूपी हो उससे BJP को फ़ायदा हो रहा है? आप एक पोस्टर बॉय तो हैं खासकर यादव कम्युनिटी के।
नहीं नहीं बिल्कुल
सब जोड़ घटाव होता है सर, गुना भाग होता है।
वो देखिए होता है, देखिए राजनीति में क्या क्या होता है आपसे ज़्यादा थोड़े कोई जानता है, आप लोग से ज़्यादा जानते
अरे नहीं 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 नहीं, हम हम लोग तो ऐसी बात बनवा है।
हम लोग देखिए यार, अब आपसे हम इतनी बात कर रहे हैं, हमको उतना बात करना भी नहीं चाहिए, क्योंकि ना राजनीति का हमको कोई ज्ञान है और ना ही हम इसके बारे में बहुत जानते हैं। आपको भी पता है कि हम तो कलाकार हैं, हम फिल्में कर रहे थे और अचानक से हमको इसमें अवसर मिला तो मैं आ गया हूँ, सीख रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ, मेरे जो आ, सीनियर लोग हैं उनसे सीखने की कोशिश कर रहा हूँ, पर आप मुझसे इस पर ज़्यादा वो पूछेंगे तो मुझे नहीं आता।
आप चीफ मिनिस्टर के कैंडिडेट होंगे, मैं एकदम लिख के दे रहा हूँ।
अरे नहीं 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 नहीं, आप आप ये ये सब बिल्कुल
नेक्स्ट टाइम। अरे modi जी प्रधानमंत्री, YOGI जी को प्रधानमंत्री कहा जा रहा है, आप बड़े चेहरा होंगे। जिस कम्युनिटी से आप आते हैं, जिस तरह का बैकग्राउंड है।
कुछ नहीं, कुछ नहीं, मुझे खाली इतना ही रहना है कि मैं जनता की सेवा भी कर लूँ और अपनी फिल्में करते रहूँ, वो मुझे ज़्यादा अच्छा लगेगा। ये सबसे ज़्यादा अच्छा मुझे वो लगेगा कि मैं ये जितना मुझे प्यार आशीर्वाद मिला है, इतने में मैं जो जितना सेवा कर पा रहा हूँ वो उतना ही करूँ और अपनी फिल्में भी कर पा रहा हूँ। ज़्यादा जिम्मेदारी नहीं चाहिए, मेरी फिल्में छूट जाएंगी।
अच्छा लगता है। मैं फिर कह रहा हूँ, आप लोग बहुत असहमत होंगे, सहमत होंगे बातचीत से, लेकिन मैं फिर कह रहा हूँ, जिस कम्युनिटी से इस देश की नब्बे पंचानवे परसेंट, नब्बे परसेंट आबादी है, उसके लिए नौकरी हो या कमर्शियल इंडस्ट्री हो या कॉरपोरेट हो या फिर प्रोफेशनल लाइफ हो, चाहे मीडिया हो, टीवी हो, फिल्म हो, पॉलिटिक्स हो, उसे बहुत मेहनत करनी पड़ती है, क्योंकि उसे विरासत में कुछ मिलता नहीं है। उसे कुआं खोदना है, खुद ही पानी पीना है, जैसे खुद ही कद्दू का पेड़ लगाना है, फिर सब्जी भी खाना है। तो NIRAHUA उसी कैटेगरी में से आते हैं, इसलिए आप लोग बहुत, लेकिन एक बात तो तय है कि मेरी बातचीत से मेरा अंदाज़ा है कि बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल हैं और इनको पता है कि कब, कहाँ, कैसे और कितना बोलना है। और ये टैलेंट जिस कम्युनिटी में, जिन लोगों में होता है, वो हर फील्ड में ऊपर तक जा सकते हैं, सत्ता के शिखर तक जा सकते हैं। तो आप एक भविष्य के बड़े नेता का इंतज़ार कीजिए, शायद मेरी बातें गलत साबित ना हो, क्योंकि मैंने जो भांप लिया कि इनको पता है कि राजनीति में कितना बोलना है, कैसे बोलना है, वो सब चीज़ें हैं। लेकिन जिस कम्युनिटी से ये लोग आते हैं, खासकर इस देश के S C, S T, O B C, minority, उनके लिए बड़ा चैलेंज है सिस्टम में बने रहना। पूरी बातचीत पर आपकी प्रतिक्रिया जो भी हो, कैसी लगी बातचीत ज़रूर बताइएगा। और मैं फिर कह रहा हूँ, कोशिश कीजिए तमाम बाधाओं के बाद, मैं इनके इस बात से सहमत हूं कि अगर आपको कोई नीचे दिखा रहा है, आपके साथ भेदभाव हो रहा है, तो आप उसको अपने काम से, टैलेंट से ढकिए। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। कैमरा आशीष के साथ shambhu kumar singh, national Dastak, Delhi.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।